एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जितना ज़्यादा टफ होता है, उसे क्रैक करना उतना ही ज़्यादा ईजी होता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। जानना चाहेंगे कैसे? बने रहिए मेरे साथ आपके अपने चैनल SmartKeeda पे। मेरा नाम है विपिन के शाक्या और आप सुन रहे हैं स्मार्ट वचन एपिसोड नंबर 2। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि एक एकेडमिक एग्ज़ाम एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से कैसे डिफरेंट होता है। एक एकेडमिक एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है बहुत सारे लोगों की परफॉर्मेंस को दर्शाने के लिए, जबकि एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है बहुत सारे लोगों में से कुछ लोगों के चयन के लिए, यानी सिलेक्शन के लिए। I hope आप मेरी इस बात से सहमत होंगे कि एक एकेडमिक एग्ज़ाम के डिफ़िकल्ट होने से बच्चों के मार्क्स पर नेगेटिव इफ़ेक्ट पड़ता है और उनके मार्क्स कम आने के कारण उन्हें आगे आने वाले कई सालों तक second division holder and third division holder के तौर पर देखा जाने लगता है। आज की डेट में अगर 10th standard में गलती से किसी बच्चे के मार्क्स 55% रह गए तो उसे ऐसे लगने लगता है जैसे वो इस धरती पर बोझ है। हालांकि मैं ऐसा नहीं मानता। वहीं दूसरी ओर किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में 55% मार्क्स स्कोर करने वाला बच्चा एग्ज़ाम टॉप कर जाता है। ये हैं अनुदीप दुरीशेट्टी, जिन्होंने UPSC civil services 2017 exam top किया विद जस्ट 55.6% मार्क्स। और ये हैं मिस इरा सिंघल, जो यूपीएससी 2014 की टॉपर रह चुकी हैं विद जस्ट 53.4% मार्क्स। और मैं समझता हूं कि मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम का लेवल क्या होता है। आप लोगों के साथ पता है प्रॉब्लम क्या हो जाती है? प्रॉब्लम ये हो जाती है कि आप लोग एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को एकेडमिक एग्ज़ाम समझ लेते हैं, जो कि बिल्कुल भी नहीं है। और जहां आपका पेपर थोड़ा सा भी टफ हुआ, आप अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो 80 90 पूरे 100 खेलने लग जाते हैं ऑप्शंस के साथ। चलिए अब समझते हैं कि अगर सही मायनों में एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज होता है या पेपर डिफ़िकल्ट होता है तो ये आपके सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी को कैसे बढ़ा देता है।
मान लेते हैं एक कंपनी ने एक वैकेंसी निकाली और अपने एडवर्टीजमेंट में उन्होंने ये बात मेंशन की कि वो सारे एप्लीकेंट्स में से सिर्फ 4 लोग जो रिटन एग्ज़ाम क्लियर करेंगे को नेक्स्ट राउंड के लिए बुलाएंगे और उसमें से फाइनली एक का चयन करेंगे। अब मान लीजिए कि इस एक वैकेंसी के लिए 10 लोग रिटन एग्ज़ाम देते हैं। एग्ज़ाम में सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप इस क्वेश्चन का सही उत्तर देते हैं तो आपको 1 मार्क मिलेगा और अगर आप इसका गलत उत्तर देते हैं तो आपको -0.25 मार्क मिलेंगे। एग्ज़ाम शुरू होता है और क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर आता है। OMG। जी हाँ दोस्तों, ये एक नए पैटर्न का क्वेश्चन है जो आपने अपनी प्रिपरेशन के दौरान न तो किसी वेबसाइट पर, न किसी बुक में और न ही किसी टेस्ट सीरीज़ में देखा था। अब क्या होता है कि इन 10 कैंडिडेट्स में से 3 तो नया पैटर्न देखते ही ग्लूकॉन डी की डिमांड करने लगते हैं। अगले 3 के दिमाग में नए पैटर्न के क्वेश्चन को देखते ही ये थॉट्स आने लगते हैं कि इस साल भी जॉब नहीं लगी तो क्या होगा, मैंने जो सपने इस जॉब के साथ संजोए थे उन सपनों का क्या होगा, कुछ भी हो मुझे ये जॉब पानी ही पानी है। और इसी प्रेशर को फील करते हुए ये 6 के 6 कैंडिडेट्स अपने मन से किसी भी एक ऑप्शन पर टिक कर देते हैं। इन 10 कैंडिडेट्स में से साथ में थे हमारे मिस्टर असाधारण शर्मा जी, जो एक IIT alumnus होने के बावजूद भी बैंक एग्ज़ाम्स में अपने हाथ आजमा रहे थे। अब क्योंकि वो बचपन से ही असाधारण रहे हैं, उन्होंने बड़े आराम से सही ऑप्शन पर टिक किया और अपने टेस्ट के सबमिट होने का वेट करने लगे। अब ये जो लास्ट के 3 कैंडिडेट्स थे ना, वो भी इन शुरू के 6 कैंडिडेट्स के जैसे ही एवरेज कैंडिडेट्स थे, बट मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ये तीनों शांत थे। वो घबरा नहीं रहे थे क्योंकि उन्हें ये समझ आ रहा था कि अगर पिछले 6 मंथ्स की जी तोड़ मेहनत के बाद भी, हर टेस्ट सीरीज़ में अच्छी परफॉर्मेंस देने के बाद भी, हर कैप्सूल या PDF वाली गोलियां खाने के बाद भी अगर ये क्वेश्चन उन्हें परेशान कर सकता है तो यही हालात बाकी के स्टूडेंट्स के भी होंगे। और इसी सोच के साथ ये 3 कैंडिडेट्स इस क्वेश्चन को बिना सॉल्व किए ही अपने टेस्ट को सबमिट कर देते हैं। टेस्ट ओवर होता है और ये 10 के 10 कैंडिडेट्स अपने अपने रिजल्ट का वेट करने लगते हैं। क्या लगता है आपको, who will make it through to the next round? You are absolutely right, the last 4 smiling candidates, जिसमें से 3 ने 0 मार्क स्कोर किया। चलिए, ये तो हो गई एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन, एक इमेजिनरी सिचुएशन। अभी बात करते हैं फैक्ट्स के बेसिस पे।
ये पोस्ट जनवरी 2018 में moneycontrol.com website पर पब्लिश्ड हुई, जिसे आप पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं कि कैसे SBI PO mains 2017 के एग्ज़ाम में कई स्टूडेंट्स मैथ्स सेक्शन में 0 मार्क गेन करने के बावजूद भी नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई कर गए। और न सिर्फ उन्होंने इंटरव्यू राउंड के लिए क्वालिफाई किया, बल्कि 62 स्टूडेंट्स ऐसे थे जो आज फाइनल सिलेक्शन लेके SBI में मैनेजर्स हैं। ये जो घटना आपके सामने अभी घटी, इसको एक्यूरेसी कहते हैं, which you have always taken for granted. पर शायद अभी आपको समझ आ रहा होगा कि एक्यूरेसी की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है आपके एग्ज़ाम में, आपको फेलियर से सक्सेस की तरफ ले जाने में। न जाने कितने ही एग्ज़ाम्स अभी तक आपने दे दिए होंगे और न जाने कितनी ही बार आप सोचते रह जाते होंगे कि क्या गलती कर दी मैंने ऐसी, सब कुछ तो सही करके आया था मैं। वो गलती ये थी दोस्त, इस गलती ने कई बार आपको जाने अनजाने नीचे धकेला है, आपके पॉजिटिव चांसेस को नेगेटिव बनाया है। पर शायद अब आप संभल जाएं, यही उम्मीद करता हूं मैं। अगर आप एक हाई एक्यूरेसी परसेंटेज मेंटेन करना जानते हैं तो एक टफ एग्ज़ाम में जहां बाकी के स्टूडेंट्स अपने सिलेक्शन चांसेस बढ़ाने के लिए तुक्कों का सहारा ले रहे होंगे, आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए बिना ज़्यादा एफर्ट्स लगाए भी अपने स्कोर को उन सब से ऊपर रख सकते हैं। So before I sign off, मैं सम अप करना चाहूँगा अपनी बात को 3 की पॉइंट्स में। First one, don't panic if the pattern of questions in an exam changes. अगर कोई पैटर्न आपके लिए चेंज होता है, अगर कोई एग्ज़ाम आपके लिए टफ होता है, तो वो सिर्फ आपके लिए नहीं होता, आपके साथ एग्ज़ाम दे रहे हर कैंडिडेट के लिए टफ होता है। पर ऐसी सिचुएशन में the ones who are the wisest as well as the calmest are the biggest gainers. Point number 2, आपकी एक्यूरेसी आपकी स्पीड से, आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे आप बिगनर हों या बस आप एक एग्ज़ाम क्रैक करने की दहलीज पे खड़े हों, हमेशा अपनी एक्यूरेसी को ज़्यादा महत्व दीजिए और उसके बाद कहीं अपनी स्पीड को। The last but not the least, keep your observation antenna high and hit every ball on its merit. आपकी समझ इतनी डेवलप्ड होनी चाहिए कि आप ऑब्जर्व कर पाएँ कि क्या कोई क्वेश्चन सच में डिफ़िकल्ट है या बस आपको लग रहा है, क्योंकि कई बार ऐसा भी हो जाता है कि क्वेश्चन थोड़ा सा भी घुमा कर पूछा जाए तो बच्चों को लगने लगता है कि वो क्वेश्चन डिफ़िकल्ट है।
शुरू के कुछ सेकंड्स देखिए हर क्वेश्चन को और डिसाइड करिए कि क्या ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे अगले कुछ सेकंड्स में या नहीं। अगर आप अपने एफर्ट्स लगाने के बाद भी सफल नहीं होते हैं किसी क्वेश्चन को आंसर करने में या सॉल्व करने में, तो कोई ज़रूरत नहीं है किसी ऑप्शन को टिक करने की। ये अप्रोच एटलीस्ट आपको आपके वैल्यूएबल मार्क्स खोने से बचा लेगी। मैं आशा करता हूँ कि आप ये सारी बातें अपने ध्यान में रखेंगे अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखते हुए। अभी के लिए मेरी तरफ से अलविदा।